आज मैं बनाऊंगी दिवाली स्पेशल एकदम क्रिस्पी और खस्ता चकली। दिवाली पे चकली तो हर किसी के घर पर बनती ही है, पर चकली हर घर में अलग-अलग तरीके से बनाई जाती है। मैंने भी इसके पहले चकली की रेसिपी आपके साथ शेयर की हुई है, पर आज हम 1 कप पोहे से एकदम क्रिस्पी और खस्ता चकली बनाएंगे। और ये चकली ना ऑयली बनेगी ना ऑयल में बिखरेगी और झटपट बिना टेंशन बना सकते हैं। तो वीडियो बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा और इस दिवाली पर चकली एक बार ज़रूर ट्राई करना।
जय Jinendra, welcome to my Jain recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगी। एकदम क्रिस्पी और खस्ता चकली बनाने के लिए मैंने यहाँ 1 कप पोहे लिए हैं और ये पोहे जो अक्सर हम ब्रेकफास्ट के लिए यूज़ करते हैं वही पोहे लिए हैं। आप चाहो तो नायलॉन पोहे भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ आधा कप मैंने दालिया लिया है जो अक्सर हम साउथ इंडियन चटनी के लिए यूज़ करते हैं, वही वही भुनी हुई चना दाल ली है। अब पहले हम कढ़ाई में पोहे डाल देंगे और दालिया भी ऐड कर देंगे। अब स्लो टू मीडियम फ्लेम पर चम्मच से चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे, जिससे दालिया और पोहे में जो भी नमी होगी वह निकल जाएगी। तो हमें रोस्ट करने में 3 से 4 मिनट लगेगी और देखिए इस तरह क्रिस्प हो जाए तब तक हमें रोस्ट करना है। तो 3 से 4 मिनट के बाद हम इस तरह 2 उंगली के बीच में प्रेस करके चेक कर लेंगे। तो पोहे में से आप देख सकते हो कि नमी निकल गई है और एकदम क्रिस्प हो गए हैं। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और पोहे और दालिया को हम ठंडा होने देंगे। 1 से 2 बार चम्मच से इस तरह चलाते रहेंगे जिससे ये जल्दी से ठंडे हो जाएंगे। तो देखिए ठंडे हो चुके हैं और पोहे भी एकदम क्रिस्प हो गए हैं। अब इसे छोटे मिक्सचर बाउल में डालकर एकदम फाइन पाउडर बना देंगे। अब आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ 1.5 कप चावल का आटा लिया है और चावल के आटे को भी हम इस तरह छन्नी से छान लेंगे। और जो हमने दालिया और पोहे को ग्राइंड किया था वो आटे को भी हम छन्नी में डालकर अच्छे से छान लेंगे, जिससे जो भी बड़े चंक्स रह गए हैं उसे हम निकाल देंगे। तो देखिए इस तरह के जो बड़े-बड़े चंक्स है उसे हमें निकाल देना है। अब दोनों आटा छानने के बाद एक बार हम हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अक्सर चावल के आटे की चकली बनाते हैं, पर इस तरह से थोड़े पोहे रोस्ट करके ऐड करने से चकली एकदम खस्ता बनेगी और दालिया भी ऐड करने से आटे में अच्छे से बाइंडिंग आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब इसमें आधी टीस्पून अजवाइन को हाथ से क्रश करके ऐड करेंगे, 1 टीस्पून जीरा और 2 टीस्पून काले तिल ऐड करेंगे। आप चाहो तो सफ़ेद तिल भी ऐड कर सकते हो। 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून हींग और 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे और इसमें मोयन ऐड करना है। तो मैंने यहाँ 4 टेबलस्पून घी लिया है और मोयन के लिए घी को हम गरम करके ऐड करेंगे। तो देखिए इस तरह मीडियम गरम कर लेना है, हल्का आटा डालकर चेक कर लेंगे।
तो गैस बंद करके घी को हम इस तरह गरम गरम घी रहेगा तब भी आटे में ऐड कर देंगे और एक बार चम्मच से मिक्स करेंगे, क्योंकि घी गरम है तो हम तुरंत हाथ नहीं डालेंगे। तो चम्मच से मिक्स करने के बाद हम चम्मच को हटा देंगे और हाथ से अच्छे से मसलते हुए आटे में मोन लगा देंगे। तो ये चकली में हम घी का ही यूज़ करेंगे, वैसे आप चाहो तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह गर्म घी ऐड करने से चकली हमारी एकदम खस्ता बनेगी। तो नॉर्मल हम ठंडा घी का यूज़ नहीं करेंगे। देखिए इस तरह मुट्ठी भर अच्छे से मोन लग चुका है। अब चकली का आटा लगाने के लिए हम गर्म पानी का ही यूज़ करेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा गर्म पानी ऐड करते जाएंगे और आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गर्म पानी ऐड करने से चकली के आटे में अच्छे से बाइंडिंग आएगा, नहीं तो ये बिखर जाएगी। तो ये चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें गर्म पानी ही ऐड करना है। तो इतना आटा लगाने के लिए हमें डेढ़ से पौने दो कप का यूज़ करना है। जैसे थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे वैसे ही आटा थोड़ा ड्राई हो जाएगा, क्योंकि पोहा भी है तो पोहा पानी सोख कर लेता है। तो हमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके आटे को इस तरह थोड़ा हल्का नरम रखना है। अब सांचे को भी मैंने ऑयल से ग्रीस कर दिया था। अब हम इसे इस तरह गोल गोल चकली बनाएंगे। तो ये चकली के लिए आटा हमें एकदम परफेक्ट लगाना है। अगर आटा थोड़ा भी ड्राई होगा तो चकली टूट जाएगी और अच्छे से बाइंडिंग नहीं आएगा। अगर ऐसा हो रहा है तो हो वापस हम थोड़ा गर्म पानी ऐड करके आटे को थोड़ा नरम कर देंगे। तो देखिए इस तरह हमें गोल गोल चकली बना देनी है। तो हम यहाँ चॉपिंग बोर्ड पे चकली इस तरह गोल गोल बनाएंगे और साथ में मैंने ऑयल भी गर्म करने रख दिया है। तो ये हम चकली गोल गोल बनाना और फ्राई करना दोनों काम साथ में कर सकते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी हम मीडियम रखेंगे और एक एक चकली हम ऑयल में डाल देंगे। और चकली ऑयल में डालने के बाद हम 40 टू 50 सेकेंड के लिए ऐसे ही रहने देंगे। तुरंत हम जाली से पलटेंगे नहीं, नहीं तो फिर चकली टूट जाएगी। तो हमें पहले ऑयल में डालने के बाद 40 टू 50 सेकेंड के लिए ऐसे ही रखना है, जिससे चकली में एक बाइंडिंग आ जाएगा। तो साइड चेंज करने वक्त चकली टूटेगी नहीं। अब हम साइड चेंज कर देंगे और दूसरी साइड भी हम अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो एक बैच फ्राई होने के लिए 5 से 6 मिनट लगेगी। अब गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और पलट पलट कर फ्राई कर लेंगे। तो देखिए इस तरह गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हमें चकली को फ्राई करना है। तो देखिए ये बैच फ्राई हो चुका है। अब इसे हम प्लेट में निकाल देंगे और दूसरा बैच फ्राई करेंगे। तो वापस हमें गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देनी है और फिर एक एक चकली को हम ऑयल में डाल देंगे। अगर ऑयल का टेम्परेचर कम होगा तब भी चकली ऑयल में डालेंगे तो बिखर जाएगी और ऑयल का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो जल्दी से चकली ऊपर से लाल हो जाएगी और अंदर से नरम रह जाएगी। तो हमें ऑयल का टेम्परेचर भी एकदम प्रॉपर रखना है। तो देखिए ये दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया है और इसी तरह हमें गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई करना है, क्योंकि ठंडी होने के बाद एकदम क्रिस्प हो जाएगी। तो देखिए यहाँ मैंने सारी चकली फ्राई कर ली है। मैं आपको एक चकली तोड़कर भी दिखा रही हूँ और तोड़ने से ही पता चल जाता है कि चकली एकदम क्रंची और क्रिस्प बनी है और बिल्कुल ऑयली नहीं बनती है। तो आप भी इस दिवाली पर पोहे की चकली एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगी।
Thank you so much for watching.